आज का जो वीडियो है वो बिलकुल अलग होने वाला है क्योंकि आज हम कुछ ऐसे बाबाओं को देखेंगे जो केवल क्रिश्चन्स को बुरा बला कहते ही हैं लेकिन साथ में उनके विशे में और भी बात देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज 36 गड़ में सबसे ज़्यादा धर्म परिवर्तन के केस हैं धर्म परिवर्तन की बात तो छोड़ो लेकिन इस बाबा का चेहरा देखना एक बार यह बाबा कम बाभी ज़्यादा लग रही है ज़रा इसके बाल देखो और गाल देखो बापरे चलिए देख लेते हैं हम क्रिश्चन का क्या ट्रिक है लोगों का धर्म परिवर्तन करने के लिए यह कि बोल के और दो अपने बच्चे को भुखार रहराए तो यह गोलि खिला दो देखते हैं कितनीक्षी पर बोलते हैं यह का नाम लेके बोलते हैं यह तो घंटे भरमा वो खार उतर गहीए व बोलिट देखो तुमारा भगवान तो कुछ नहीं है हमारे कुल मिलाग के सड़यंत रह वेदेशी हिंदूऊं को करके क्रिष्टन बनाते हैं, फिर उनहीं हिंदूओं को जो क्रिष्टन बने हैं, हुण हीं से फिर हम लोगों को लड़ाते हैं बाबी जी सबसे पहली बात जो आदिवासी लोग है ना वो हिंदु नहीं है ओके बाबी जी का सायद नौलेज कम है वो हिंदु नहीं है वो लो पत्थरों को अपने पिता पुर्ख जो रहते हैं डादा का दादा का दादा का पापा का ऐसा वैसा तो वो उनको मानते हैं ओके वो हिंदु नहीं है सबसे पहली बात तो धरम परिवर्तन का बात नहीं आया दूसरी बात जो आपने बोला वो मीठी गोली और क्या पैरेशेट है मौल वाला सबसे पहली बात कि कोई विश्वासी ऐसा नहीं करता है यदि करता है तो आप पुरूव दो आप सबूत दिखाओ कहां पर करता है कैसे करता है दूसरी बात अरे भाई ये आदिवासी लोग हैं ओ सौरी अरे बाबी जी ये आदिवासी लोग हैं ये कोई जानवर नहीं है जो मीठी गोली और दवाई ना पहचान सके आप क्या सोचते हो कि वो नंगे नंगे गुमते क्या हुला ला हुला ला हुला ला हु करते हो वे जंगल में ऐसा नहीं है ये दवाई पहचानते हैं आदिवासी लोग हमारे यहां पर भी हैं बहुत सारे अच्छे से काम करते हैं, स्कूल जाते हैं, काम करते हैं, बिल्कुल हमारी तरह हैं और उनका एक्चुली में देखा जाए इतिहास, तो उनका कोई धरम है ही नहीं वो पितापुर्ख को मानते हैं, पत्थरों को पूझते हैं जो अंग्रेज भारत में आय थे और उन्होंने यहाँ पर राज किया, वे विश्वासी थे ही नहीं क्योंकि येशु सिखाता है, यदि तुमारे कोई एक गाल में थपड़ मारें, तो दूसरा भी देदो, लेकिन उन्होंने विश्वास किया, उस बात को माना विश्वासी का अर्थ क्या होता है, बाबा जी थोड़ा कन्फ्यूज है यहाँ पर विश्वासी का अर्थ ये होता है बाबा जी, जो येशुक के बातों को मानता हो, और उसके पिछे चलता हो और यहाँपर हम देखते हैं कि जो ये अंग्रेज थे, इन्होंने येशु के बातों को नहीं माना, तो वो विश्वासी भी नहीं है उनको क्रिश्चन कहना बहुती गलत है यह है इनकी सिक्षा थपड मार देते अगर बड़ी थी तो उनको पत्थर मार देते तो देखो यह है इनकी सिक्षा कमाल करते हैं बाबी जी हम क्रिश्चन है इसलिए चूप बैढते हैं नहीं तो कोई मुस्लिम होता तो मारता तुम्हें दोलात हम क्रिश्चन की हैसियत आपको क्या बताए बाबी जी हम पहुँचके आगए चांद में और वहां करके आगए टटी पिसाब यानि जब एस्टरोनेट्स गए थे क्रिश्चन उनको वहां टटी पिसाब तो आया होगा तो चांद में जो स्पेश्चिप था तो उन्होंने वहां पर टटी पिसाब किया ना चांद पर करके आगए एक्चुली देखा जाए तो खेर हम क्रिश्चन की हैसियत आपको क्या बताए बाबी जी हम चांद में पहुँचके करके आगए टटी पिसाब आप करते हो उसी चांद की पुजा उसमें कोई न लाब है ना मर्यादा का उलंगन न करो क्योंकि हम लोग किसी को छेड़ते नहीं और कोई छेड़ता है तो छोड़ते भी नहीं यह समझा दो हिंदी बाबा जी आपका ये वीडियो देखकर कर रहा हूं मैं अपना बहुमूल्य समय खर्च यदि आपका धरम आपको लड़ना और पीटना सिखाए तो आपका धरम नहीं है सच और आप लोग जाग जाओ नहीं तो ये पूरा 36 गड़ क्रिश्चन हो जाएगा एक दिन इसलिए आप लोग बिल्कुल लग जाओ इस काम में ठीक है बेटियां भाई सब लोग लगो ये धरम का प्रचार है कभी आपने किसी क्रिश्चन्स को धरम के नाम पे लड़ते हुए देखा है दंगे करते हुए देखा है नहीं देखा ना और देखो को भी नहीं क्योंकि ये शुकी ये शिक्षा है ही नहीं कि धरम के नाम पे लड़ो धरम के नाम पे मरो मारो ऐसा नहीं है और इसका जवाब मैं बाबा जी को शायरी में दूँगा तो सुनिए बाबी जी 36 गड़ तो क्या अगर पूरा भारत भी बन जाए क्रिश्चन तो इसमें भारत का ही है लाब कैसा लगा मेरा शायरी वाला जवाब खेर आज कुछ जादा ही शायरी हो गया मेरी प्रियों यह बाबा बाबी जीतने भी है ना इस दुनिया में बारत में सबसे ज्यादा ओके तो यह ऐसा क्यों करते हैं यह सब मनी मनी प्रबबं मनी प्रब्लम के वज़़े से यह सब लोग लोगों को धरम के नाम पर भड़क क्या कहते हैं कि यह सब जो है जो पैसा है सब मेरा है मेरा मेरा मुझे दे दे पैसा अब देखो हमारे पास एक सौट करोड ये जतनी फिगर है इसका तो ये जो है ये धरबार का पैसा या हमारा पैसा कह लिए अब दूसरे लफजों में कह लिए पुश्ट लफजों में कह लिए वो अपने भक्तों के भीजे हुए पैसे तो जो है क्योंकि उस पर अधिकार हमारा है हम इससे अपनी शक्तियों का एक विशाल मंदर बनाना चाहते हैं हम क्रिटेश्यों नहीं हम अपने भक्तों के लिए जो कि आज जो मंदर बने हुए हैं जगें जगें उनको पूझा जा रहा है हमारे मरने के बाद भी उनके दुख दूर होते रहे हमारा मक्सद कुछ और है मगेर आप अपने आपको बेसिकली भगवान की जगा देखें कभी कभी लगता है कि आप उन्हें भगवान है तो बाबा जी ने अपने आपको परमेश्वर गोशित कर दिया हम ही है भगवान, हम अपना मंदिर बनाएंगे, भव्य मंदिर, अपने आपको परमेशर गोशित कर दिया, यह सब पैसा हमारा है, सुना न आपने भारत में आपको अलग-अलग किसम के बाबा मिलेंगे, बुड़े बाबा, नाचने वाले बाबा, थोड़े और नाचने वाले बाबा, अलग-अलग किसम के बाबा आपको भारत में देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको एक और बाबा देखने को मिलेंगा, हगने वाले बाब I am 100% sure ये भक्ती तो बिल्कुल नहीं है अरे कमाल करते हैं यार आसा राम बापु को पहला ही पता चल गया था कि वो तिहार जेल जाने वाले हैं आईला ये तो भविश्य वक्ता निकले ग्यानी है अंतर यामी है बहुत बड़े स्वामी है शक्ती मान है बुद्धी मान है बलके मैं तो ये कहता हूँ कि आप पुरुशी नहीं है ये बुद्धी हार जेल में जाने का भी संकल पूर है खोन जाएं ये तारे जमी पर ऐसा वैसा कुछ नहीं है उन्होंने एक लड़की के साथ कुछ गलत काम कर दिया एक नहीं बहुत सारे लड़कियों के साथ तो इसलिए अभी वो उस केस में जेल के अंदर है और ये वाले बाबा तो और भी ज़्यदा भैंकर है क्यूंकि बाबा जी को पीने का मन कर रहा है बाबा जी के जो एक्टर्स हैं इन्हें इतना दुख है इतना दुख है क्या बताओं बाबा जी कभी कभी सब्जी बनाती हो बाबा जी उसके प्रणाम अजी कहां से आप आए बैंगलो से जाना है बाबा जी बुकिंग किया है सप्टेम्बर में बाबा जी मैं 2011 से आप से जुड़ी हूं आप से जुड़्णे के बाध मैं करीब हो घुटी अज आप दो शुटी आप व्रम रिला जी ले लॉग अधाल व् woj बाबा में इतने दुखी हो गई थी इतनी दुंखी हो गई थी किसी के म phải ngay जानता हो किसी के आवाज का मजाक नहीं उड़ाना चाएं ये लेकिन ये जो है ना ये- असली दुख नहीं है मेरे परीयों ये सब एक्टर जैं इस बाबा कुर्ण एस डूखी हो गई और बाबा आपके ऐसे किरपा हुई ऐसे किरपा हुई कि बाबा वो पाई पाई चुका होगी नहीं तो बाबा हम बहुत दुख्य हो बाबा काम भी नहीं कुछ नहीं यह बच्चा भी आपका दिया हुआ है बाबा अच्छा तो बाबा बच्चे भी देता है वाव यह बच्चा भी आपका दिया हुआ है बाब यह तो थे निर्मल बाबा के कुछ भक्त पेड अक्टर्स अब हम देखते हैं कि निर्मल बाबा इनको क्या-क्या सलूशन देते निर्मल बाबा का जो सलूशन जैना मेरे प्रियों यह डिपेंड करता है कि उनको क्या खाने का मन कर रहा है और कभी-कभी बाबा का मूड अगर नौटी हो जाता है तो उनके सलूशन भी नौटी हो जाते विश्की की बोतल विश्की की बोतल बस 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 बहुत हो गया अब हम फीमेल बाबा नहीं फीमेल बाबी को देखते है आई एम प्योर एंड पाइस वो एक आम इंसान नहीं है ता फिर क्या है रादे मा तारे जमीं को सुलिभी हो जी लाट अप लागे लूrat लिगीं हो जी लाट घू प्रफ मा चूना पहनती है रादे मा पंच लाट मeter मागती है आने का पचास लाक का मेकप लगाती है जबकि देख लो अप मेरे मेकप कुछ नहीं लगाया हुआ अगर ये मेक अप नहीं है तो ये क्या है ये पूरा मूँ में क्या बोलते हैं ये जो भी है ये ये पूरा पोत रखा है सभेट सभेट और ये तना लंबा ठीका लगा रखा है और ये लाल लिभी श्टिक लगा रखा है ये मेक अप नहीं तो ये क्या है मेरे प्रियों बगवान की इच्चा यही होगी, अभी मैंने चोंकी हगा नहीं चोड़ दिये, अभी मैं बड़ी नहीं होगी, बड़ी तो पहले से थी जैसे लोग अपना आइडेंटी कार्ड लेके चलते हैं, वैसे राधे मा हमेशा एक भक्त को अपने साथ रखती है, क्या पता कब प्रूव देना पड़ जाए? यह हमारी आस्ता है, हमारा विश्वास है कि हम मातारानी के चर्णों में गए, हमने अपने प्रातना रखी, हमारे काम हो गए, तो हमारे लिए वो दिवता तुले है, देवी तुले है, यह हमारे भक्तों के आस्ता है बस चल जाओ, चल जाओ बिचारे बुड़े अंकल की कोई इजयती नहीं काम हो गया तो चल जाओ अरे रादिमा ऐसे सरयाम पैसे थोड़ी न मांगते मतलब कंट्रोल कंट्रोल अरे मैं आप लोगों को एक चीज बताना तो भूल गया अभी लाइक करोगे तो अभी बाबा जी का क्रिपा वर्सेगा वही वर्सेगा तो मेरे प्रियो आज के लिए इतना ही तो आपने देखा किस तरीके से ये बाबा लोग सबको बेवगूफ बनाते हैं इसलिए साफदान रहिए मिलते हैं अगले वीडियो में लाइक जरू करना बाबा जी का क्रिपा वर्सेगा प्रभी येश मुसे अब सब को आशिज दे चे मसी की समस्या क्या है? बाबा जी तीन महीने से बेरोजगार हूँ बड़ी दिक्कत परेशानी में चल रहा हूँ घर में काफी सारी प्राब्लम्त है कुछ बद्वू सा मूली सा कुछ पता नहीं अजीब सा ख्याल आ रहा है शादी होगी बड़ा? जी बाबा जी कितने साल होगी? साथ साल होगी बाबा जी पाद मारती है बीवी? जी बाबा जी पाद मारती है है जी बाबाजी मारती है बाबाजी सुंगते हो नहीं बाबाजी किर्पा वहीं अटकी हुई है गर जाना है मूडी ले के जानी है रोज ले के जानी है बीवी पाद मारेगी वो पाद सुंगना किर्पा बर्ची बाबाजी कि जाए हो बाबाजी को पुणा